Hello students, as you all know that on 22 of March we celebrate Water Day. So here is an activity you all will perform for Water Day. Okay, प्यारे बच्चों, 22 March को हम Water Day celebrate करते हैं. तो आज हम उसके उपर, Water Day के उपर एक activity करने जा रहे हैं. आपने भी एक activity करनी हैं, okay? Okay, now students, material required, A4 sheet, white color, pencil, painting के लिए brush, paint brush, watercolor भी यूज़ कर सकते हैं आप लोग, ठीक है? और आपने पहले इस A4 sheet को ये border बना लेना है, ठीक है? और फिर उसके बाद हम देखिए क्या ड्रॉ कर रहे हैं, अपने guess भी करना है साथ साथ में, कि मैं हम क्या ड्रॉ कर रहे हैं, Water Saving के उपर, ठीक है? देखिए इस तरह से हलके हलके हाँ से आपने पैंसिल के साथ पहले ड्रॉ करना है तो आप देखती जाओ, मैं क्या ड्रॉ कर रहे हैं इस तरह से कि अब देखिए मैं क्या ड्रॉ कर रही हूँ देखिए देखिए वाउ अब ये क्या बना अब थोड़ा थोड़ा समझ आ गया होगा आपको ये क्या बन गया टैब हमारा टैब बन गया ठीक है अब देखिए इस में से अब हम क्या कर देए हैं टैब से क्या आता है वाटर और एक छोटी सी ड्रॉप बना दिये और हमने जो है टाप का आइस बना दिये अब देखिए हम टाप के हैंड भी बनाएंगे इस तरह से आपने बनाने हैं देखिए यह ऐसे यह हमारे टैप के हैंड्स बन गए अब दिखे इस तरह से अब इस हैंड से टैप क्या करने वाला है सोचो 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 क्या करने वाला है अब मैंने ट्रॉप करे एक बिग ड्रॉप यह अपनी drop को safe कर रहा है ठीक है यह दहिखिए इस तरह से उसको drop के भी हमने hands बनाए अब हम क्या करेंगे इस तरह से drop के हमने feet बना दिये अब हम drop की eyes draw कर रहे हैं ये देखिए, इस तरहां से, ओके, वेरी नाइस, बच्चों, ये हम वाटर सेविंग के ओपर बना रहे हैं तो इसलिए टैब कहा रहा है कि एक-एक बुन कीमती है, हमारी जो ड्रॉप है वो कीमती है, अब हम इसे पेंट करेंगे, देखिए, ब्रश के साथ, ठीक है, आप टै में ग्रे कलर फिल करूंगी, ये देखिए, इस तरहां से, लेकिन आप अपनी मर्जी से कोई भी कलर फिल कर सकते हैं, अगर आप पेंट कलर नहीं यूज़ करना चाते तो वो भी मत करिए, आप पैंसिल कलर, स्क्रियों, ऐसे भी कलर यूज़ कर सकते हैं, जो भी आपके पा से, बच्चों हमें पानी को बचाना है, एक एक बून कीमती है, ओके देखिए, इस तरह से टैब जो है, ड्रॉप को बचा रहा है, और आपनी इस तरह से बनाना है, ओके, वाओ, देखो कितना अच्छा लग रहा है, लेकिन जो है, टैब है, वो क्या कर रहा है, अपनी एक एक एक ड्रॉब जो है बोन पानी की वह किंती है Students, now my activity is ready, okay Students, you all know water is very precious for all living beings आपको पता है ना की सभी के लिए पानी कितना जरूरी है How to conserve water during a drought हमें सुखे से बचने के लिए पानी को कैसे बचाना है Turn off the water when you are brushing your teeth Turn off water when you are soaping your hands Take short shower and turn off the water while you soap your body and wash your hair Don't take bath in tub When you wash dishes, turn off the water while you soap and scrub the dishes Save your shower water to water plants Dear students, आपने भी water day पर ये activity करनी है और आपके पास कोई भी अपने ideas है उनको भी use करना है Drip, drop, drip, drop This kind of clock must be stopped Thank you I'll see you